संजी जी आपको गिरापान किया कहेंगे आपके नरेंद्र मोधी अधानी के नौकर है और अधानी के नौकर से हम लोग ड़ते नहीं जितना अप्तिया चार्च जरू करना है करने कोई दिकत नहीं बाख बोला यह नहीं नहीं दोग दोगते नहीं लड़ेंगे संजीता इंका रिमांड आमाद मी पार्टी ट्रागी सेटीया कूरार सहका कूरा सेकाथ 80 है जन पीसोर अंजन आमाद मी पार्टी न्यताक उसे रोंगा घृरलओ यवे बंगी होसे कारा करोंव जी यहां लग्ताइक हूँ दिल्लिट प्रवाटन कुरा खुरा निटिट अनियम और अभिजु कुछ ठापन होसेल अरु हे अनियम और अभिजु कुटी-कुटी ठोकार क्या लेंग करेट नाम हांगुर्खाई पुरिसेल संजय सिंगारु अरु हे इमर में एदिए गुर्बार दिन तूर्थ हरा भाहि अरुतार पुस्टे ग्रेप्तार पुरा होल संजय सिंग और ग्रेप्तार प्रोतिक्रिया प्रका कुरेसे संजय संजय सिंगार पट्नी इसे अध्योजुजद जुजिवा ते और स्वामी संजय सिंग है संजय सिंग सचाई की लड़ाई लड़ रहे हैं उनकी अई सजा मिली हुई है कि उनको जेल में डाल दिया जाए और सचाई की हमेशा जीत हुई है और हम हम चाहते हैं कि सचाई की जीत हो गई तो वो सत्त के लिए लड़े हैं तो सत्त की जीत है उनके साथ हम है उन्हों का एक मन गणंत सड़ेंद था उन्होंने जो सड़ेंद किया है तो हम चाहते हैं कि हमारे पती बहादूर है आनते सौंजो सिंग और ग्रेट दरोग बेया इनिया अक्ठा दिले दिल्ली मुख्य मुट्री तो था आमत में पर्टी परुपी अर्विन के जिवारे इन लोगों से हमारी इमानदारी का काउंटर नहीं है इनके पास इन्होंने हमें बदराम करने की खूब कोशिश की इन्होंने सारी इतनी सारी मिर को आठ साल हुए मुख्य मंत्री बने आठ साल में इन्होंने मेरे सातों जनम चान मारे लेकिन इनकों कुछ नहीं मिला आज इन्होंने संजे सिंग को गिरफ़तार कर लिया संजय सिंग नरेंद्र मोदी जी के भरष्टाचार के खिलाफ इस देश की सबसे बुलंद आवाज है संजय सिंग और ग्रेपतर को अपासोटे पूरी अलर खबोर लोले संजय सिंग और बाखोग मेहर गोई पूरी अलर खबोर लोले आम अद्मी पार्टी गुराथी लोगोटे खोले जे एया होरोजन्ट मुलग भवे ग्रेपतर पुराहो से एग्रेपतर हम पुना बेयाईनी के बोल संजय सिंगे नहोई बामोनी सी सोडिय वास्टिंडर जैने नहोई लोका होबानी बास अनल प्राग शनल खबोर जोगोग विपक्ष में है जो भी उनके खिलाफ आवाज उठाता है तो जेल में बंद करने की कोशिश करें सरकार के इसारे पर जाच एजन्सियों का दुरूप्यों क्या जा रहा है जाच एजन्सी भी खुद जाच के घेरे में आ गई है मैं संजे सिंग जी की गरफतारी के निंदा करता हूँ पिछले काफी लंबे समय से वो सरकार के गलत नीतियों के खिलाप मोर्चा लगाये हुए थे जान बूज करके दिल्ली गोवर्मेंट को आम आदमी पार्टी को बदनाम करने के लिए कारवाई की गई झाल